हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है आपके सामने। A stone of mass one kilogram is tied to end of a massless string. ये massless string दे रखी है, तो इसके एक सिरे पे एक पत्थर को बांधा हुआ है और लेंथ दे रखी है ये है one metre. If the breaking tension of the string is four hundred newton, मतलब जिस टेंशन से, अब क्योंकि ये जो ब्लॉक है ऐसे घूम रहा है ना, इस सर्कुलर पाथ में इस तरीके से घूम रहा है, तो आपको ये दे रखा है जो breaking tension है string की वो है चार सौ newton. Then the maximum linear velocity the stone can have without breaking the string while rotating in horizontal plane. मतलब इस पत्थर को कितनी तेजी से घुमाया जाए ताकि जो आपके पास string है वो टूटे ना। तो हम ऐसा मान के चलते हैं कि उस सिचुएशन पे जब string टूटे ना, उस वक्त जो बाहर की तरफ सेंट्रिपिटल फोर्स है वो अंदर की तरफ लगने वाली मैक्सिमम टेंशन के बराबर मान लेते हैं। ठीक है, इसी सिचुएशन को हम यहाँ पर लेके चलते हैं। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अंदर की तरफ लगने वाली मैक्सिमम टेंशन के इक्वल ले लेते हैं। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है एम आर ओमेगा स्क्वायर, ये भी ले सकते हैं, पर यहाँ पर एंगुलर वेलोसिटी के बारे में बात नहीं की है, तो हम इसको ले लेते हैं M V square over R. और टेंशन हमें दे रखी है यहाँ पर चार सौ न्यूटन। ठीक है, मास दे रखा है वन के जी, रेडियस हो गया आपका वन। तो आप यहाँ सॉल्व करो तो ये we square आपके पास चार सौ आ गया और v हमारे पास यहाँ पर बीस मीटर पर सेकेंड आ गया। तो इसका मतलब ये है कि horizontal plane में इस स्टोन को घुमाने के लिए मैक्सिमम इतनी वेलोसिटी, इतनी linear velocity यहाँ पर देनी पड़ेगी, तब जाके बिना ब्रेकिंग के वो इस सर्कुलर पाथ में घूम पाएगा। तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है।